नमो नमा विद्यार्तियों संस्कत विशे की कक्षा साथ में TSN Online ocasional पर आप सभी का स्वागत है पिद्यार जो प्रीवेस वीडियो में हमने रुची राध धूतियो भागे जो आपके संस्कत विशे के पाठ्या कुस्ता का बचो उसका जो चेप्टर सेवन है संकल पहा सेधी दायत है इस चेप्टर के जो अभ्यास प्रशन है पहला प्रशन उच्चारणम पुरूत यानि क प्रशनों के उत्तर एक पद में आपको लिखने है ठीक है वन वर टाइप वाला प्रशन है बचो तपह प्रभावात के सखाया जाता तब के प्रभाव से कौन मित्र हो गए तो हमने चप्टर में पढ़ाता बचो कि तपके प्रभाव से कौन मित्र हो गए थे पारवती जी के तो हिंसक पशु थे वो भी पारवती जी के सखाया जैने कि मित्रवत हो गए थे दोस्त के समान हो गए थे ठीक है तो कौन हो गए थे हिंस पारवती तपस्यार्थम पुत्र अगच्छत पारवती जी है वो तपस्या के लिए कहा गई थी कहा गई थी तो आंसर हो जाएगा इसका गउरी शिखरम नेक्स है कह शमशानी वसती कौन शमशान में रहता है तो कौन शमशान में रहते हैं तो भगवाण शिव रहते हैं तो आंसर हो जाएगा इसका शिव है नेक्स है शिव निंदाम शुत्वा का कुरद्धा जाता शिव निंदा को सुल करके कौन कुरद्ध हो गई थी पारवती प्रवेश किस ने प्रवेश किया था बगवान शिव ने किया था तो आंसर हो जाएगा इसका बचो शिवा है चीक है तो बचो वनवड वाला टाइप वाला कॉश्चिन जो एक पदन उत्तरा था वो कॉश्चन आमने समझ गिया है बचो मैं आपको पीडियाफ सेंड करूंग उसके accordingly आप answer right करेंगे next question number four है बचो कह काम कम काम प्रती कर्चती यानि कि किसने और किसको और किसके लिए कहा यानि who to whom वाला जो question होता है बचो कि ये शब्द किसने कहे और किसके लिए कहे ठीक है न तो sentences में दिये गए है और हमें एक example भी दिया गया उसके according तो उसको समझत होते हैं हम अगले प्रश्नों को हल करेंगे ठीक है बच्चो तो example दिया गया यह था करके वस्से तपहा कठीनम भावती कि हे पुत्री तप कठीन होता है तो हमने चेप्टर में पढ़ा था बच्चो कि ये sentence जो पार्वती जी की माता है मैना उन्होंने कहे ते और किसको कहे माता ने तो कहा का कि वाले कॉलम में हम माता लिखेंगे और कम और काम में पार्वती ठीक है नेक्स है नेक्स है अहम तपहा एव चरिश्यामी मैं तप करने को के लिए जाओंगी तो ये बात किस ने कही थी पार्वती जी ने कही थी और किसको कही थी माता मैना को कही थी तो हो जाएगा इसका पारवती और किसको कहीती मैंनाम नेक्स है मनस्फई कदापी धेडयं ना परिभ आजती जो मनस्फई लोग होते हैं महाणपुरुश होते हैं गुद्धी जी जो लोग होते हैं वो कदापी यानि कभी भी धेडये को नहीं त्यागते हैं यह सेंटेंस किस ने कहा था पार्वती जी ने कहा था किसको कहा था जो उनकी सखीती विज्या को कहा था ठीक है ना तो जो कहे वाला कहे और काम वाला जो कॉलम उसमें हम पार्वती फिल करेंगे और कम और काम वाला जो कॉलम उसमें हम विज्याम लिख देगे, थिकर है, next है अपड़ना इती नाम्ना त्वं प्रतिता, अपड़ना के नाम से भी तुम क्या हो गई, प्रसिद्ध हो गई, ये bede, यह sentence कहा था, विजिया ने कहा था, किसको कहा था, पारवती जी को कहा था, थिकर है ना, तो विजिया फिल कर देगे हम और next वाले पारवति तुम्हारे संकल्ब से तुम्हारे दढधनिश्चे से में प्रसन्न हुआ यह संक्टेंस किसने कहे थे यह वाक्य है बगवाई शिव ने कहा था और पारवति जी को कहा था ठीक है ना तो कहे का वाले कलों में हम शिवाय फिल करतेंगे और कम और कम वाले में हम पार्वतीम लिदेगे ठीक है नेक्स है शरीरम माध्यम खलू धर्म साधरम शरीर तो क्या है ये धर्म का साधरना है यह शरीर है तो ही धन्त का साधना है ठीक है ना तो यह sentence किस ने कहा था यह बोला था ब्रह्मचारी रूप में जो शिवा आयते वटू यानि कि जो ब्रह्मचारी रूप में आयते उन्होंने कहे थे और किसको कहे थे विज्या को कहे थे ठीक है तो वटू हुने कहे थे और वि पार्वतिम् ठीक है तो नेट्स क्वेशन पर चलते हैं बच्छो हम पेज़ नमबर 43 पर क्वेशन नमर 5 है बचो प्रश्ना नाम उत्तरानी लिखत प्रश्नों के उत्तर लिखो ठीक है तो पहले जो आमने किये थे वो वनबर टाइप क्वेशन थे बचो एक पदे उत्तरत टाइप का प्वेशन था और यह हमें पूरा complete answer लिखना है बचो ठीक है ना तो पहला पार्वती कृध्धा सती किम अवदत पार्वती जी ने कृध्ध हुए वी सती को क्या बोला ठीक ना पार्वती ने पार्वती कृध्धा सती किम अवदत पार्वती जी जब कृध्ध होकर के क्या बोली थी बहुत क्रौधित होकर के जो थी वो क्या बोली किसको बोली थी जो ब्रह्मचेरी वेश में भवाय शिवायतना उनको ठीक है ना तो क्या बोली थी वो पार्वती कुद्धा सती पार्वती कुद्ध होकर के अवदात बोली यत अरेवाचाल अपसर जगती नेको अपिश्युवस्य यतार्थम श्वरूपम जानाती यतात्वमसी तदेव वदसी कि पार्वती कुद्धा सती एवदत पार्वती कुद्धित होकर के अवदत यàni बोली कि अरे वाचाल अरे ज़्यादा बोलने वाले अरे बड़ बोले अब सरह दूर हटो, जगती ने को अपी जगत में, संसार में, को अपी कोई भी, शिवस्चे यथार्थ स्वरूपम, शिव के यथार्थ स्वरूपम जानाती, शिव के यथार्थ स्वरूपम कोई भी नहीं जानता, यथा तुमसी तथे वद से, जैसे तुम हो, वैसे ही तु कौन पाप का भागी होता है तो आंसर होगा इसका शिवह निंदाम यह करोती जो शिव की निंदा जो करता है शनोती और सुनता है चै पाप भाग भागी होता है नेक्स कुशन नमर फाइब का थर्ड नमर का गव कोशन है बचो पारवती किम करतुम एच्छत पारवती जी क्या करने की इच्छा करती है उनकी क्या इच्छा थी तो उनकी इच्छा थी पारवती तपस्या करतुम एच्छत पारवती जी की तपस्या करने की इच्छा थी ठी पार्वती कया साकम गौरी शिखरम गच्चछी पार्वती जी हैं वो किसके साथ में गउरी शिखर में गच्चछी है किसके साथ गई थी वो वो अपनी सखी विजया के साथ में गई थी ठीक है न तो उसका समस्कत में आंसर बने का बच्छो पारवती विजया साकम गौरी शिकरम कच्छती पारवती विजया के साथ में गौरी शिकर को जाती है ठीक है नेक्ट क्वेशन नमबर शिक्स पर चलते पदों को चुन्ड करके सिलेक्ट करके decision appearance उसके शमान्द वाली similar जो पद है similar जो वर्ड उल्क आपको लिखना है थीक क्यांतो छिलायाम का समानार्थक पद होगा शिलर पश्वया पशवय का समानार्थक पद हो गया जंतवय नेक्स है अंबा, अंबा का समानार तक पत हो गया बच्छो माता, नेक्स है नेत्राणी, नेत्राणी का समानार तक पत हो गया नैनानी, ठीक है, नेक्स है तूशनी, तूशनीम का अर्थ चुप होता है, तो मौन में भी चुपी रहते हैं तो तूशनीम का समानार तक पत हो ग करें तो इसमें एक एग्जांपल दिया गया वसती स्मा वसती स्मा और सामने इसके आंसर बनाया है अवसत ठीक ना तो बचो पूरू में भी मैं आपको बता चुकी हूं कि जब वर्तमान काल की क्रिया होती है उसमें एदियम स्मय का प्रियोग कर देते हैं तो वो भूत काल का अर्थ प्रकट करने लग जाती है ठीक है तो वसती स्मय को हम सिर्फ वसती बोलते हैं तो रहने वसती यानि रहता है ठीक है और वसती स्मय लगते ही इसका अर्थ हो गया रहता था ठीक है तो इसी को जो बूत काल में हम और क्या शब्द बन सकता है वसतात उसे तो बूत काल तो इसी प्रकार से हमें पश्यतिस्म यानि कि देखता था इसको यदि हमें लिखना होगा भूदकाल में परिवर्तित करके तो हम लिखेंगे अपश्यत्थ तपतिस्म यानि कि तपता था तो इसी का बन जाएगा बूद्काल में लंगलक वाल में तपत नेक्स है Tint righteous man तो स्मा नहीं लिख करके भी हमें यदि सोचता था इस आर्षे में यदि हमें शब्द बनाना होगा तो हो जाएगा अचिंतयत ठीक है, नेक्स से वदतिस्म वदतिस्म यानि बोलता था तो इसको हम और क्या लिख सकते हैं अवदत ठीक है, नेक्स से गच्छतीस्म तो और क्या लिख सकते हैं अच्छत ठीक है 爺ना अगच्छतीस्म यानि जाता था और अगच्छत कार्थ जाता था ठीक है, नेक्स चलते हैं इसमें नमे इंग्जामपल जो दिया गया है बचो question number 7 का जो second में दिया गया है हमें example वापस कुन है आ लिखत आ लिखत हमको दिया गया है यानि कि लंग लकार भूत काल का शब्द short में हमें दिया गया है इसका अर्थ में होता लिखता था लेकिन यहां पर हमें detail में उसको स्मा प्रियुक्त करते वे लिखना है तो लिखती स्मा इसमें example दिया गया है तो इसी प्रकार आ काथियत यानि कि कहता आ कर्दा तू कहने कार्थ में चीकर न तो आ काथियत का यदि है में detail में स्मा का प्रियुक्त करते तो आज की करख़ा में रहिएक्स हमने जो आपका चप्टर 7 है, संकलपा है, सिद्धी दायक है, इस पार्ट के जो सभी प्रशन है, प्रशन नमबर आज के कक्षा में हमने जो प्रशन नमबर 3, 4, 5, 6 और 7, सभी प्रशनों को हमने बचो समझा, ठीक है, और हैंड रिटन पीडियेफ जो मैं आपको सैंड करूंगे, उसके अकॉर्डिंगली आप संदर लेखनी में, सभी प्रशनों के उत्तरस को, आंसरस को आप राइट करेंगे बचो, और साथ ही में उनको सभी प्रशनों को आप लर्न करेंगे, ठीक है बचो, आज की कक्षा में इतना ही बचो, अगली कक्षा में फिर मिलते हैं, नए दिहाई के साथ में बचो, ठीक है बचो, तब तक के अगली कक्षा में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुबह मंगलम,